श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको तीन राशियों की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दे रहा हूं। तीन राशियां जो बहुत ही शुभ हैं। मैं प्रत्येक राशि की वीडियो डालता रहता हूं और काफ़ी समय से कमेंट आ रहे थे, जिनके भी गर्भधारण है उनको चिंता है कि उनको किस संतान की प्राप्ति होगी। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको तीन राशियों की जानकारी दूंगा और जहां तक है सत्तर परसेंट तक यह सच निकलता है जो नाम के हिसाब से राशियों का राशिफल बताया जाता है। तो आज मैं आपको तीन राशियों की जानकारी दे रहा हूं कि तीन राशियों के कौन-कौन से शुभ योग हैं और संतान प्राप्ति के योग कैसे हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त होगी इस वीडियो के माध्यम से। और जिनको भी शंका है, जिनके गर्भधारण हो चुका है दो महीने, तीन महीने का, पाँच महीने का, या जिनके डिलीवरी नज़दीक है, तो उनको ये टेंशन रहती है कि उनको किस चीज रत्न की प्राप्ति होगी, पुत्र रत्न की या पुत्री रत्न की। तो तीन राशियों की इस वीडियो के माध्यम से मैं जानकारी दे रहा हूं और वह आसानी से समझ सकते हैं कि उनको ज़्यादातर किस संतान के योग बहुत ही शुभ हैं, किस रत्न की उनको प्राप्ति होगी। तो बहुत ही अच्छे योग हैं और प्रत्येक राशि की जानकारी मैं समय पर डालता रहता हूं। तो शनिदेव का, गुरु का, शुक्र का बहुत ही अच्छा योग चल रहा है और इस समय जो फिलहाल में जो फिलहाल में सबसे पहला अच्छा योग जिस राशि का है वह राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को सत्तर परसेंट, और ये दोनों के नाम से है, लेडीज हो या पुरुष हो, दोनों के नाम से यह राशि मैच करती है। और ज़्यादातर जिन लेडीजों की मेष राशि है उनको पुत्र की प्राप्ति अवश्य होगी। अब बहुतों के मन में यह संशय होता है कि मानो एक की राशि मेष है और दूसरे की राशि मिथुन है तो क्या होगा। देखो, जिसकी राशि मेष है लेडीज की और जेंट्स की राशि चाहे कोई भी हो, ज्यादातर पुत्र के योग रहेंगे। हो सकता है कि कुंडली में पुरुष के भाग्य में कन्या के योग हों जिससे कन्या की प्राप्ति हो, लेकिन राशि के हिसाब से यह योग बनेगा, यानी मेष राशि की लेडीजों को ज्यादातर पुत्र प्राप्ति के योग रहेंगे और दो हज़ार इक्कीस में यह योग बहुत ही प्रबल है।
इस योग के द्वारा संतान प्राप्ति में जो योग बनते हैं उसमें पुत्र के योग ज्यादा हैं। साथ ही धन, भूमि, जायदाद आदि के भी अच्छे योग हैं मेष राशि के। दूसरी जो राशि है, दूसरी जो राशि है वह है सिंह राशि। दूसरी जो राशि है वह है सिंह राशि। सिंह राशि के बहुत ही अच्छे योग हैं। अब सिंह राशि के संतान प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के ज्यादातर चांसेस रहेंगे। जो स्त्री हैं, पुरुष हैं, जिनकी भी सिंह राशि है उनकी पुत्र प्राप्ति के ज्यादातर योग रहेंगे। अब ये हो जाता है कि मानो जिस लेडीज की राशि सिंह नहीं है, पुरुष की राशि सिंह है और लेडीज की राशि कोई अन्य है और वह महिला गर्भवती है, तो उनके दिमाग में रहेगा कि हमारी तो राशि अलग है तो पुत्र प्राप्ति के योग बहुत कम बनेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है। अगर कुंडली में आपके योग अच्छे हैं और सही समय पर आपने जो है गर्भधारण किया है तो भी आपके पुत्र प्राप्ति के पूरे पूरे योग होते हैं। पुत्र प्राप्ति में कई चीजों का महत्व होता है, जरूरी नहीं कि राशि का ही महत्व हो, कई चीजों का महत्व होता है, कई चीजें देखी जाती हैं जिससे पुत्र प्राप्ति के अच्छे खासे योग बनते हैं। तो इन चीजों का विशेष रूप से ध्यान रखें और राशि के हिसाब से सिंह जो राशि है उसके पुत्र प्राप्ति के अच्छे योग हैं 2021 में। पुत्र प्राप्ति के साथ साथ में जो सिंह राशि के विद्यार्थी हैं उनको भी अच्छी खासी सफलता मिलेगी, विद्या में उन्नति होगी। वहीं नौकरी चाह रहे हैं तो गई हुई नौकरी भी वापस मिलेगी, गई हुई नौकरी वापस मिलेगी और आपके व्यापार के योग भी बहुत ही अच्छे हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से तीन राशियों की जानकारी आपको प्राप्त हो रही है। अगली वीडियो आएगी उसमें आपको तीन राशियों की और जानकारी प्राप्त होगी। तो दो राशि जो बहुत ही शुभ है, मेष और सिंह राशि। तो इनके जो भी ये राशि दोनों के नाम से हैं, जेंट्स और लेडीज दोनों के नाम से। और ज्यादातर देखा होगा जो राशि फल बताया जाता है सत्तर परसेंट यानी दस में से सात बंदों की पुत्र प्राप्ति अवश्य ही होगी। तो जिनकी हुई है उनको पता भी होगा। तो ज्यादातर ये सही होता है। और भगवान की तरफ ध्यान रखें, भगवान की तरफ पूजा पाठ करते रहें।
तीसरी जो राशि है, तीसरी जो राशि है जिसके बहुत ही अच्छे योग हैं, वह राशि है कुंभ राशि। दोस्तों, कुंभ राशि के भी पुत्र प्राप्ति के योग हैं। हालांकि कुंभ राशि वालों को विशेष रूप से ध्यान रखना होगा अपना, कुंभ राशि वालों को विशेष रूप से आपका अपना ध्यान रखना होगा। और जो सिंह राशि के ऊपर शनि साढ़े साती है, वह सिर के ऊपर है, इस टाइम सिर पर चढ़ती हुई है, तो विशेष रूप से आप ध्यान रखें और कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिससे आपका कार्य बिगड़े, आपको परेशानी हो। विशेष रूप से इस चीज़ों का ध्यान रखें। और कुंभ राशि वालों के लिए संपुत्र धन प्राप्ति के योग हैं, अच्छे खासे रास्ते खुलेंगे धन प्राप्ति के, अचानक धन का योग बनेगा, बहुत ही अच्छा योग बनेगा, जिससे आपके जो रुकावटें हैं वो सारी दूर हो जाएंगी और आपके परिवार में भी खुशी का माहौल रहेगा। हो सकता है कि आपके स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी आए, तो इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहना है, कोई भी गलत चीज़ें ना खाएं। और जो गर्भवती महिलाएं हैं, कुंभ राशि की गर्भवती महिलाएं, वह अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। भगवान बृहस्पति देव की, भगवान शिव जी की पूजा करते रहें। और मदार की जड़ का मैंने वीडियो डाला है, मदार की जड़ का प्रयोग भी आप कर सकते हैं, जिससे आपके संतान पुत्र प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग बनेंगे। तो संतान प्रभु यानी पुत्र पुत्री दोनों के योग हैं, दोनों समान हैं। तो जिनको भी जिस चीज़ की कामना है वह कामना भगवान कृपा से जल्दी पूर्ण हो और भगवान की कृपा से उनके ऊपर जो भी अशुभ छाया थी वह सारी दूर हो, शुभ ग्रहण का योग उनके ऊपर बने। तो आपको ये तीन राशियों की जानकारी मिल चुकी है। तीन राशियां हैं जिनके ज्यादातर योग बहुत ही अच्छे हैं और भगवान कृपा से इनको पुत्र की प्राप्ति के होगी।